नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी, स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल commando academy में। दोस्तों आज का वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट वीडियो, आप सभी की डिमांड पे वीडियो है। बहुत सारे बच्चों की डिमांड रहते हैं कि सर एग्जाम से डर नहीं लगता साहब, मेडिकल से लगता है। बहुत सारे बच्चों की ये problem होगी कि अभी प्रेजेंट टाइम में कैसे ssc gd का मेडिकल कैसा होगा, मैं तैयारी करूं या नहीं करूं, मेडिकल में अगर मैं बाहर निकल गया मेरी इतने दिनों की मेहनत चली जाएगी। आप सभी को पता है कि ssc gd का जो पूरी की पूरी भर्ती प्रक्रिया है, इसमें सबसे पहले आपका एग्जाम, फिर फिजिकल, फिर मेडिकल, यानी कम से कम एक से डेढ़ साल का समय ख़त्म मेडिकल तक। और अगर फिर मेडिकल में जाके जब बच्चा रहता है तो वो सोचता है कि मैं पहले तो एक साल तो तैयारी किया, या छः महीने तो तैयारी किया, या एक साल तैयारी किया, फिर मैं फिजिकल फाइट किया, फिर मैं एग्ज़ाम एग्ज़ाम फाइट किया, फिर फिजिकल फाइट किया, और अब मेडिकल में आया और मेडिकल में रह गया। तो इससे अच्छा अगर मुझे पहले ही ये पता होता कि मुझे मेडिकल में ये problem है तो मैं इसकी बजाय दूसरी वैकेंसी की तैयारी करते तो मेरे को ज़्यादा बेटर होता और शायद मैं अब तक सक्सेस हो जाता। आपके भी दिल में होगा क्योंकि आपको नहीं पता कि इसके मेडिकल में क्या क्या होता है, और बहुत सारे बच्चों की डिमांड रहती है, मेडिकल के संबंधित बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपको ए टू जेड, यानी पैर फुट पैर से लेके सर तक के बाल तक के पूरे मेडिकल पॉइंट बताऊंगा। और जिन जिन को बोल दूंगा तैयारी नहीं करना वो तैयारी नहीं करना। कौन कौन से पॉइंट है जो नहीं टूटते, चाहे लड़के हो चाहे लड़कियाँ, दोनों के जो फिक्स जो पॉइंट है, सबसे ज़्यादा पॉइंट किस में मिलते हैं, सबसे कम पॉइंट किस में मिलते हैं मेडिकल में, और कौन से मेडिकल के पॉइंट नहीं टूटते हैं, उनको तैयारी नहीं करनी है, उसकी बजाय वो दूसरे किसी एग्जाम की तैयारी कर ले दोस्तों। लेकिन एक चीज़ और मैं बता दूँ दोस्तों, अगर आप अभी प्रेजेंट टाइम में तैयारी कर रहे हैं ssc gd की, तो ssc gd के लिए ssc gd की ये मॉडल बुक है और साथ में इसकी ssc gd की गाइड बुक है। बहुत ही अच्छा बुक है ये मॉडल बुक। जैसे मैंने बताया कि आपके पास में ओल्ड पेपर की बुक होनी चाहिए जिससे आपको सिलेबस समझ में आए। बहुत ही अच्छी बुक है। बहुत सारे बच्चों का क्वेश्चन रहता है कि सर कौन सी बुक लें, तो इस बुक से आप तैयारी करोगे तो आपके हंड्रेड परसेंट बहुत सारा मदद मिलेगा आपको। ये मान लीजिए नाइन्टी परसेंट आपकी मदद होगी सिलेबस जानने में, आपको खुद को जांचने में, क्योंकि इसमें मॉडल पेपर दिए हैं बीस से प्लस और पंद्रह से ज़्यादा ओल्ड पेपर दिए हुए, तो यानी खुद को जांचने के लिए बहुत ही शानदार बुक है। अगर आपने अभी तक परचेज़ नहीं की है, बेस्ट सेलर और के अमेजन पे आप परचेज़ कर सकते हो। नीचे लिंक है, कमेंट बॉक्स में भी पिन कर दूंगा, ठीक है। अब बात करें मेडिकल की, तो बहुत सारे बच्चों के क्वेश्चन रहते हैं सर इसमें पॉइंट मिलेगा नहीं मिलेगा। इस वीडियो एंड तक देख लेना, फिर आपके कोई भी मेडिकल संबंधित पॉइंट हो तो कमेंट बॉक्स में लिख देना, लेकिन मैं छोड़ूंगा नहीं, कोई पॉइंट आपका रहेगा। और जिसमें मैं बोल रहा हूँ पास हो जाएगा उसमें पास हो जाएगा बेटा, कोई टेंशन नहीं, ये मेरी गारंटी है। अब कौन से पॉइंट है, शुरुआत करते हैं नीचे से, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो पॉइंट मिलते हैं वो इस हिस्से में मिलते हैं, ठीक है, तो इसलिए इसको सबसे लास्ट में लेते हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं नीचे से फुट। फ्लैट फुट के सबसे ज़्यादा क्वेश्चन रहते हैं। उंगलियों से शुरू करते हैं। पैरों की उंगलियां कई बच्चों की है ना छोटी बड़ी होती है, लास्ट वाली जो उंगली है या जो बीच की उंगलियां वो छोटी बड़ी होती है बहुत सारे बच्चों की, है ना। आपको भी ये problem हो सकती है, छोटी बड़ी होगी या उंगली में थोड़ी स्वेलिंग होगी बड़ी होगी। दोस्तों ssc gd के मेडिकल में इसका पॉइंट नहीं मिलता। फ्लैट फुट, फ्लैट फुट ऐसा है कि नब्बे परसेंट या अस्सी परसेंट चांसेज रहते हैं चेक ही नहीं होता ssc gd के मेडिकल में, और चेक भी होता है तो मिट्टी में होता है, तो वहाँ पर आप थोड़ी सी भी अगर सावधानी रखोगे तो फ्लैट फुट का पॉइंट आपको नहीं मिलेगा। और उसके लिए मैंने बता भी दिया कि फ्लैट फुट के लिए क्या करना है। मेरा जो commando physical tips channel है जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में, उस पर आप जाके देख सकते हो कि किस प्रकार से उसको फ्लैट फुट में आपको पास होना। उसी दिन भले आप वो शूज़ में डाल लेना कपड़ा उधर, तो थोड़ा सा ऊपर उठ जाएगा, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। मिट्टी में चेक होता तो आप आसानी से बच सकते हो, फ्लैट फुट का पॉइंट आपको नहीं मिलेगा, मिल भी जाएगा तो आप पास हो जाओगे गारंटी में। अब इसके बाद में थोड़ा सा ऊपर चलते हैं। सबसे ज़्यादा जो पिंडी होती है आपकी सीन पेन के आसपास, सीन पेन की प्रॉब्लम का कोई पॉइंट नहीं मिलता, लेकिन पिंडी के आसपास कई बच्चों की जो नसें हैं वो बाहर निकली हुई रहती है। दोस्तों वैसे इसका इलाज भी है, इसका इलाज भी हो जाता है डॉक्टर से, और अगर आप इलाज नहीं भी कराते हो तो ssc gd में इसका कोई पॉइंट नहीं है, ठीक है। इसके लिए आपको बिल्कुल चिंतित नहीं होना, आपको अपनी तैयारी में ध्यान रखना है। उसके बाद में थोड़ा सा ऊपर आ जाइए नोकनी पे। नोकनी का पॉइंट के लिए बहुत सारे बच्चे टेंशन में। दोस्तों नोकनी के लिए मैंने एक टेक आपको टैक्टिस बताई थी कि अगर आपको नोकनी की ज़्यादा है प्रॉब्लम, आपके अगर इतना भी गैप है ना तो आपको कोई फेल नहीं करेगा। कितना इतना भी गैप है तो मैंने आप मेडिकल पास हो जाओगे, लेकिन आपके अगर इतना भी नहीं है तो उसके लिए मैंने एक टैक्टिस बताई है, आप वैसे करके देखना, खड़े होकर पैरों को पीछे की तरफ धकाना, पीछे की तरफ पुश करना, तो ऑटोमेटिकली इतना सा गैप बन जाएगा। अब यहाँ पर कुछ बच्चे मेरे को ऐसे भी बोले थे कि सर अगर लेट के करें, अगर लेट के करें तो फिर हम क्या करें, तो भी कर सकते हो बेटा, लेट कर एडी को पुश करना है, ठीक है, एडी पे और हिप को टाइट कर लेना, ऑटोमेटिकली पैरों में नोकनी में गैप दिखेगा आपका। लेकिन नोकनी अगर किसी की ज़्यादा ही है तो वो उसका पॉइंट मुश्किल हो जाएगा, लेकिन अगर थोड़ी बहुत है तो आप पास भी हो जाओगे, गारंटी भी नहीं, आप तैयारी नहीं छोड़ना, ठीक है। और भी मैं इसकी नोकनी के लिए आपको एक प्रैक्टिस बताऊंगा, दो तीन अलग से वीडियो बना के उसमें आपको बताऊंगा किस प्रकार से आपके पैरों में आप पास हो सकते हो नोकनी में। थोड़े से ऊपर आ जाइए, प्राइवेट पार्ट्स के बारे में, स्पेशली लड़कों के बारे में मैं अलग से वीडियो बनाऊंगा क्योंकि ये सामूहिक वीडियो है। लेकिन जो लड़के और लड़के दोनों में जो प्रॉब्लम आती है वो आती है पाइल्स और बवासीर, ठीक है। पाइल्स का पॉइंट लड़कों में ज़्यादातर रहता है क्योंकि ये लड़कियों में भी रहती है, ऐसी बात नहीं, बहुत सारे लड़कियों में मिलता है, लड़कों में मिलता है पाइल्स की। तो पाइल्स का इलाज है दोस्तों, बवासीर का भी इलाज है। तो आप किसी भी प्रकार से अगर आप इलाज करवा के भी पास होते हो तो आपको कोई बाहर नहीं निकालेगा, बस आपका इलाज होना चाहिए। मेडिकल के टाइम आपको वो प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए, तो आपको मेडिकली कोई अनफिट नहीं करेगा। अगर मान लो आपने बवासीर का इलाज कराया या ऑपरेशन कराया और आप मेडिकल के टाइम अगर आपको रीमेडिकल भी मिलता है तो आप पास हो सकते हो, लेकिन वो आपका होना चाहिए इलाज बिल्कुल ठीक। अगर वहाँ पर पाए गए प्रॉब्लम में तब आपको बाहर कर सकते हैं, ठीक है। पॉइंट देंगे, रीमेडिकल के टाइम आपको टाइम मिलेगा, आप करा सकते हो ठीक तो ठीक है, नहीं तो फिर पॉइंट ज़रूर मिलेगा। अब आ जाइए थोड़ा सा ऊपर, आपके लंग्स बिल्कुल ठीक होने चाहिए, इनमें कोई problem नहीं होनी चाहिए। दिल में धड़कन में कोई problem नहीं होनी चाहिए, अगर धड़कन में problem है तो आपको बाहर कर देंगे। धड़कन में कोई problem नहीं होनी चाहिए, लंग्स में कोई problem नहीं होनी चाहिए, ठीक है। आपकी कोई भी आंत टूटी हुई नहीं होनी चाहिए, बैकबोन में आपकी कोई problem नहीं होनी चाहिए। अगर बैकबोन में कहीं पे भी थोड़ा बहुत भी करेक है तो आपको उसमें मैं नहीं बोलूँगा कि आपकी problem हंड्रेड परसेंट फिर आपको बाहर कर देंगे। लंग्स की प्रॉब्लम हुई या किडनी आपकी फेल हुई या कैंसर या ब्लड कैंसर या टी बी जैसे रोग है तो आपको इसकी तैयारी नहीं करनी चाहिए इस हिस्से में। ये आपका हिस्सा बिल्कुल स्वस्थ होना चाहिए, इसमें कोई भी किसी भी प्रकार की आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। एक वो ज़्यादातर बच्चों के काफ़ी क्वेश्चन था, एक बच्चे का भी था, वो मैं नाम बोल रहा हूँ ज्ञान ज्ञानोमेस्टीरिया क्या उसको ऐसे बोलते हैं, जिसमें क्या होता है कि जो लड़कों के चेस्ट होता है उसमें भी यहाँ पर मतलब ज़्यादा चमड़ी आ जाती है चेस्ट में, ठीक है, यहाँ पर कुछ ज़्यादा ही चमड़ी आ जाती है। तो दोस्त उसका पॉइंट आपको नहीं मिलेगा, उसका इलाज भी है, ठीक है, उसका आप इलाज भी कर सकते हो। अगर आपको पॉइंट मिल जाता है आप इलाज भी कर सकते हो, लेकिन उसका पॉइंट वैसे मिलता नहीं है, मैंने नहीं देखा है। लेकिन अगर किसी कारण से मान लो आपको ज़्यादा ही है और आपको पॉइंट दे देते हैं तो आप इलाज करा सकते हो। एक यहाँ पर जो खड्डा रहता है बहुत सारे बच्चों का, दोस्तों इसका पॉइंट आपको नहीं मिलेगा। एक जिसके स्किन में यहाँ पर डॉट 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 या स्ट्रेच मार्क या जो ब्लैक कलर का जो धब्बा होता है वो है, तो S S C G D में आपको इन तीनों में ही कोई भी पॉइंट नहीं दिया जाता है। दोस्तों आप बिल्कुल तैयारी करिए अपनी अच्छे से। बात करें अगर हाथों की, तो सबसे ज़्यादा हाथों में प्रॉब्लम आती है इसकी एल्बो एंगल की, यानी क्राइंग एंगल की। बहुत सारे बच्चों की ये टच हो जाते हैं इधर। तो दोस्तों अगर आपकी ज़्यादा टच हो रही है तो मैं नहीं बता सकता, बाकी डेढ़ डिग्री तक आपको इसको डॉक्टर चेंज कर सकता है। अगर आपको रिमोडलिंग में पॉइंट मिलेगा, टाइम भी मिलेगा, आप बिल्कुल इसको अंदर की तरफ कर सकते हो, डेढ़ डेढ़ डिग्री दोनों डॉक्टर बिल्कुल कर सकता है। और उसके बाद में आप फिट फिट भी हो सकते हो, आर्मी में भी फिट होते हैं उसके बाद में, ठीक है। उसके बाद में शोल्डर का तो नॉर्मली कोई पॉइंट किसी के मेरे ख्याल से होगा नहीं। टेटू का रहता है, टेटू का कोई पॉइंट नहीं है। टेटू का भी बहुत बच्चे बोलते हैं सर हमारा टेटू है, तैयारी करिए आप, टेटू का कोई पॉइंट नहीं। अब आ जाइए इधर, ये जो हिस्सा है सबसे इंपॉर्टेंट हिस्सा है, इसमें सबसे ज़्यादा पॉइंट होता है। एक हाथों की उंगलियों में कहीं कट फट है तो कोई टेंशन नहीं है। अगर पैर में कोई कट है, चोट का निशान है या ऑपरेशन का निशान है, कोई टेंशन नहीं, आप तैयारी करिए, ठीक है, फिट हो जाओगे, कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। मेन हड्डियों में कोई टूट फाट नहीं होनी चाहिए, कहने का मतलब ये। अब बात इस हिस्से की बात करें तो सबसे पहले अगर मुंह को ले तो मुंह में बत्तीस दांत होने चाहिए, चौंतीस दांत होने चाहिए। S S G D के लिए ऐसी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, दांत ऊपर नीचे कोई टेंशन नहीं है, दांतों में गैप है कोई टेंशन नहीं है, ठीक है। मुंह का कोई खास पॉइंट एस एस जी डी में नहीं मिलता है, या जीभ आपकी कुछ, लेकिन वो घूट के खा खा के वो ख़राब नहीं होना चाहिए, वो चमड़ी इधर से कहीं की पूरी जल जाती है, मुंह खुलता ही नहीं है, वो स्थिति नहीं होनी चाहिए, नहीं तो पॉइंट हो जाएगा, ठीक है। नाक में जो डी एन एस का पॉइंट है वो इलाज भी हो जाता है, उसका आपको पॉइंट में बाहर नहीं करेंगे। अगर पॉइंट किसी कारणवश लिख भी देते हैं तो आपको बाहर नहीं करेंगे, गारंटी है मेरी। री मेडिकल में आप उसको अच्छे से करा के वापस ऑपरेशन से और फिट हो सकते हो, ठीक है।
कानों में कानों में एक तो आपको जिनको वो रस्सी वस्सी आती है उनका पॉइंट हो सकता है, या किसी को बहुत कम सुनाई दे उसका पॉइंट हो सकता है, लेकिन इन सभी चीज़ों का इलाज है। आप कान का ऑपरेशन करा सकते हो, ऑपरेशन के साथ भी आप कान में फिट हो सकते हो, कोई टेंशन नहीं है। अगर आपने ऑपरेशन कराया तो भी एस एस सी जी डी के मेडिकल में आप फिट हो सकते हो, कोई चिंता वाली बात नहीं है। आँख में जो मेन पॉइंट है कलर विजन का, तो दोस्तों अगर आपको कलर विजन है तो आप अपने आप को जाँच लीजिए। कलर विजन वाले बच्चे को मैं नहीं बोलता कि वो मतलब तैयारी करिए, विश्वास करें, पहले अपने आप को जाँच लें कि आप कलर विजन में फाइट कर सकते हो नहीं कर सकते हो, क्योंकि कलर विजन की जो problem है वो थोड़ी टेढ़ी problem है, उसका थोड़ा इलाज नहीं है क्योंकि वो जन्मजात problem है, ठीक है। तो उसका कोई उसमें अक्सर बाहर कर देते हैं। तो अगर आप जांच कर लीजिए अपनी, मैं आपको झूठी तसल्ली नहीं दूंगा, आप अपनी जांच कर लीजिए कलर विजन की वो बुक ला के, अगर आपको लगता है आप फाइट कर सकते हो तो बिल्कुल तैयारी करिए, ठीक है। उसके अलावा आई साइड आपकी सिक्स बाई सिक्स होनी चाहिए। अगर सिक्स नाइन है तो बहुत सारे बच्चे बोलते हैं सर हमारी सिक्स नाइन है या दूरदृष्टि दोष है या निकट दृष्टि दोष है, तो उनको क्या कर सकते हैं, तो वो बच्चे डॉक्टर से सलाह कर सकते हैं। अगर आपको नहीं पता आपकी आई साइड क्या है तो आप गवर्नमेंट हॉस्पिटल में जाइए, उनको बोलिए कि मेरी आई साइड चेक करनी है, वो आपको दो मिनट में चेक करके बता देंगे आपकी आई साइड क्या है। तो सिक्स बाई सिक्स सही होनी चाहिए। अगर थोड़ी बहुत ऊपर नीचे भी है तो कोई टेंशन नहीं है, आप फिट हो सकते हो अगर आपका दिन अच्छा रहे, क्योंकि वो आंखों में कोई मशीन तो डालते नहीं, आंखों को बस वो पढ़ाते हैं। अगर आपने पढ़ लिया तो फिट है। एक बार आप अगर ऐसे जी डी के मेडिकल में फिट हो गए, आपको कोई चैलेंज कर नहीं सकता, सर का कोई पॉइंट होता नहीं है। तो दोस्तों ये नीचे से ऊपर तक टोटल मेडिकल के पॉइंट मैं आपको बता दिया। अब किस किस को तैयारी नहीं करनी तो मैं बताऊँ, एक तो जिसके रीढ़ की हड्डी में problem है, पोलियो है, ब्लड कैंसर है, कैंसर है, टी बी है, या किसी का लंग्स problem है, गुर्दा गल गया है, जैसे किडनी विडनी का अगर problem हो गया तो वो, या जिनके ज़्यादा ही बवासीर हो गई है जो ऑपरेशन से भी ठीक नहीं हो रही वो, तो वो इसकी तैयारी ना करें। बाकी या जिनके हाइड्रोसील की वो problem है, उसमें ज़्यादा ही problem है तो वो तैयारी ना करें। अगर वो ठीक करा सकते हैं तो बिल्कुल ठीक करा के वो तैयारी कर सकते हैं। पेनिस की कोई प्रॉब्लम नहीं है, होल is not properly का वो कोई पॉइंट मिलता नहीं। तो ये कुछ पॉइंट है जिनके बच्चों को मैं नहीं बोलूँगा। एक कलर विजन हो गया, तो इन बच्चों को तैयारी S S C G D की नहीं करनी चाहिए, किसी और की करनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। जय हिंद, जय भारत।